Audio Jungle. Audio Jungle.
Rewa के सुभाष चौक में दवा व्यापारी ने दुकान के अंदर फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। तेईस साल का युवक जवा थाना अंतर्गत कोनिया कला का रहने वाला था। इन दिनों सिरमौर चौराहे पर फ्लाईओवर का काम चल रहा है, जिसके चलते उसने फ्लाईओवर के आगे सुभाष तिराहे पर दवा की दुकान एक ली थी और फर्नीचर का काम करा रहा था। रात को वो यहीं पर सो जाता था। बीती रात उसने फांसी लगा ली। सुबह घर वालों को इस बात की जानकारी हुई।
तेईस साल के युवक ने सुभाष चौक के पास अपनी दुकान में ही बीती रात फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। युवक की दवाई की दुकान थी। हम आपको बता दें, कृष्णा उर्फ किशन द्विवेदी, पिता श्रवण द्विवेदी, उम्र तेईस साल, सिरमौर चौराहे में मेडिकल की दुकान संचालित करते थे। हाल के दिनों में सिरमौर चौराहे पर फ्लाईओवर का निर्माण हो रहा है, जिसके चलते अगल बगल की दुकानों पर आने जाने के लिए प्रतिबंध लगाया गया था। रास्ते कहीं और से निकाले गए, जिसके चलते यहाँ पर ट्रैफिक लगभग लगभग खत्म हो गया। केवल पैदल ही आने जाने वालों को इस इलाके से निकलने की बात कही गई थी शासन प्रशासन के द्वारा, जिसके चलते दुकानों का काम बंद हो गया, कारोबार लगभग ठप होने के कगार पर पहुंच गया, जिसकी वजह से युवक ने उसी सड़क में थोड़ा सा आगे सुभाष चौक के पास एक दुकान किराए पर ले ली थी और वहीं पर अपनी दुकान संचालित कर रहा था। वर्तमान में दुकान में फर्नीचर का काम भी साथ साथ चल रहा था। वह दुकान में फर्नीचर बनाकर और तेजी से दुकानदारी करने का प्रयास कर रहा था, जिसके चलते उसने नया फर्नीचर बनवाने का निश्चय किया था। किशन द्विवेदी कभी-कभी रात को यहीं पर रुक जाया करता था, दुकान में ही सो जाया करता था। ये बात घर वालों को पता थी। बीती रात रीवा में ही किशन द्विवेदी रुक गया। उसने घर वालों को सूचना दी, वो रीवा में ही रहेगा। सुबह जब लोगों ने देखा किशन की दुकान का शटर नहीं उठा हुआ है, वहीं दूसरी ओर घर वाले भी लगातार उसको फोन कर रहे थे, लेकिन उसका फोन भी नहीं उठ रहा था, जिसके चलते घर वालों को टेंशन हुई।
फोन की घंटी तो जा रही थी, लेकिन फोन रिसीव नहीं हो रहा था। इस बात से चिंतित घर वाले मौके पर पहुंचे। दुकान का शटर उठाने का प्रयास किया। किसी तरीके से दुकान के अंदर प्रवेश करने के बाद देखा तो किशन द्विवेदी फांसी के फंदे पर झूला हुआ था। यह देखते ही चारों तरफ अफरा तफरी का माहौल निर्मित हो गया। फौरन ही अमहिया थाने की पुलिस को सूचना दी गई। अमहिया पुलिस मौके पर पहुंची, शव को अपने कब्जे में लिया और शव को पोस्टमार्टम के लिए रीवा के संजय गांधी अस्पताल भिजवा दिया। दुकान की तलाशी लेने पर हमारे सूत्र बताते हैं, पुलिस को एक सुसाइड नोट भी प्राप्त हुआ है, जिसमें हो सकता है कोई ऐसी बात हो जिसकी वजह से पुलिस ने अभी तक खुलासा नहीं किया है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए संजय गांधी अस्पताल तो भिजवा दिया। इस बारे में हमने रीवा के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक अनिल सोनकर से बात की। उनका भी साफ तौर से कहना था, सुभाष चौक में एक दवा के दुकानदार ने आत्महत्या की है, फांसी के फंदे पर लटक गया है। हम कारणों की जांच कर रहे हैं, जांच करने के बाद जो कुछ भी होगा वो बताया जाएगा। आइए आपको सुनाते हैं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक अनिल सोनकर फांसी मामले में क्या कुछ कह रहे हैं।
अमहिया थाने में फांसी की घटना हुई है क्या?
अमहिया में ये सुभाष चौराहा है, यहाँ पे त्योंथर तहसील का एक लड़का है जो मेडिकल की दुकान करता है, किशन द्विवेदी करके। इसकी तेईस वर्ष उम्र है। ये उसी दुकान में रहता था और मेडिकल शॉप करता था, वहीं सोता था। सुबह जो है ये अपने घर से संपर्क नहीं हो रहा था इस इनके घर वालों का, जिससे घर वालों को चिंता हुई और वो सुबह वहाँ आए और दरवाज़ा जब तोड़ के अंदर घुसे तो वो फांसी लगाए हुए था, आत्महत्या कर लिया था। पुलिस को सूचना मिलने पर पुलिस ने जो है मर्ग कायम करके पंचनामा कार्रवाई की है। लाश को पीएम के लिए भेजा है। अभी जांच चल रही है कि उसके फांसी लगाने के क्या कारण है।